इसी बीच बड़ी खबर Prayagraj से आ रही है, जहां उत्तर प्रदेश में कैबिनेट मंत्री Sidharth Nath Singh के काफिले में हमले की नीयत से आया एक शख्स गिरफ्तार किया गया है। इलाहाबाद पश्चिम सीट से नामांकन भरने जा रहे थे मंत्री Sidharth Nath Singh और उसी दौरान Prayagraj पुलिस ने आरोपी को अपनी गिरफ्त में लिया और फिलहाल उस आरोपी से पूछताछ की जा रही है। उसके पास से एक ब्लेड और जहर की पुड़िया बरामद की गई है। तस्वीरें देख रहे हैं, ये वही शख्स है जिसे पुलिस ने अपनी गिरफ्त में लिया है। हालांकि ये काफिले का हिस्सा नहीं था, पार्टी का समर्थक या कार्यकर्ता नहीं है, ये बात साफ हो चुकी है। अब बाकी जो इसके इरादे हैं, किस मंशा से वहां पहुंचा था और आपत्तिजनक सामान जो इसके पास से मिला है उसका क्या काम था, इन तमाम मुद्दों के नज़र अब पूछताछ इससे की जाएगी पुलिस द्वारा। फिलहाल जब इस पूरे मामले के बारे में Sidharth Nath Singh से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन पर हमले के इरादे से ये व्यक्ति वहां पर पहुंचा था। पुलिस ने इसको गिरफ्तार जरूर कर लिया है। ये देखिए, ये वही ब्लेड है जो इसके पास से बरामद की गई।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।